हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। तो दोस्तों, टाइटल आपने पढ़ लिया है, बात करूंगा सात रुपये के Debt Free Penny Stock के बारे में। ठीक है, ये जो लिखा गया है यहाँ पर penny stock to buy now, ठीक है, तो सोच समझकर अपनी खुद की रिसर्च ऐड करने के बाद आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है, जिस पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ, ये स्टॉक पाँच रुपये के आसपास लगातार आपको अपडेट दिया था, काफ़ी अच्छे प्राइस में आपको मिल रहा है, आप नज़रों में रख सकते हो। Short Term Trading करके आप पैसे कमा सकते हो, इसमें ऐसा बताया गया था। और कुछ लोगों के क्वेश्चंस होते हैं, अगर आप वीडियो अंत तक देखो तो डेफिनेटली सीखने को मिलेगा कि स्टॉक मार्केट में सिर्फ फंडामेंटल एनालिसिस ही काम नहीं करती है, टेक्निकल एनालिसिस और कुछ न्यूज़ फैक्टर भी काम करते हैं। अगर आप उनके बेसिस में भी मोमेंटम पकड़ने का ट्राई करोगे, मोमेंटम का, मोमेंटम का मतलब जो स्टॉक ऊपर जाने वाले हैं, मोमेंटम उसमें बोला जाता है, ट्रेडिंग करके भी पैसा कमा सकते हो। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इन्वेस्टमेंट करना बेकार है, इन्वेस्टमेंट करो भाई, ठीक है, मैंने भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है, लेकिन छोटा मोटा अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करके, मतलब एक से तीन महीने होल्ड करके एक अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो, मतलब रिटर्न गेन कर सकते हो, तो करने में क्या बुराई है, तो करो ना भाई, करते क्यों ना हो। ठीक है, तो ऐसी मैं एक एग्जांपल लाया हूँ आपके लिए इस स्टॉक के बारे में। ठीक है, आप देखो किस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, आप यहाँ देख सकते हो, डेट दिख जाएगी मई पंद्रह और उससे पहले अप्रैल के आसपास। प्राइस आपके सामने है, उसमें पाँच रुपये चल रहा था, छः रुपये हुआ, आज सात रुपये चल रहा है। तो मतलब आपके सामने है पाँच रुपये वाला चीज़ आज सात रुपये हो गया, एक अच्छा खासा गेन दे रहा है। और कंपनी के फंडामेंटल इतने अच्छे नहीं है, मालिकों की जो होल्डिंग है वो प्लेज हो रखी है, तब भी स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है। मैं हमेशा आपको एक बात कहता हूँ, पेनी स्टॉक का मतलब गधे, गधे का मतलब समझते हो कि समझ जाओ मैं क्या कहना चाहूँ, गधा बेकार नहीं होता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ बेकार होता है, गधा भी बहुत अच्छा है अगर उसको काम करवाने वाला व्यक्ति हो, मालिक अच्छा हो उसका। तो आपको भी क्या करना है, घोड़े में पैसा लगाओ लेकिन गधे में पक्का पैसा लगाओ। कहने का मतलब घोड़ा मतलब बड़े स्टॉक्स जो ये कंपनी करती है, इन्वेस्टमेंट कंपनी है, फाइनेंस की कंपनी है, अब आपको पता है कि लोगों का पैसा मैनेज करती है, इसका ये काम काज है कंपनी का, शॉर्ट फॉर्म आईवीसी करके है। तो इसी सेक्टर की जो बड़े स्टॉक्स है, जैसे आपका डबल आई एफ एल, ठीक है, मोतीलाल ओसवाल, ऐसे स्टॉक्स में भी आप पैसा लगा सकते हो। ठीक है, वो घोड़े है, वो घोड़े, लेकिन घोड़े में पैसा लगा रहे हो तो गधे में पक्का पैसा लगाओ, क्योंकि घोड़ा कब गधा बन जाए टाइम नहीं लगता। यस बैंक को देख लो, डी एच एफ एल को देख लो, नाम उठा लो, बहुत सारे स्टॉक्स है। और साथ में कब ये गधा घोड़ा बन जाए इन टर्म्स ऑफ रिटर्न। मतलब जो मोतीलाल ओसवाल अभी प्राइस मेरे ख्याल से चल रहा है हज़ार रुपये के आसपास चल रहा है, मैं एक मोटा मोटा एग्जाम्पल लेता हूँ दो सौ रुपये के आसपास। दो सौ वाला जो मोतीलाल ओसवाल एग्जाम्पल के तौर पर, मुझे नहीं पता क्या प्राइस चल रहा है अभी, दो सौ के आसपास आपने लिया, वो मात्र चार सौ हुआ। लेकिन ये जो गधा है ये आपने अगर पाँच पे लिया और पंद्रह रुपये और बीस रुपये हो गया, तो भैया इन टर्म्स ऑफ रिटर्न किसने आपको अच्छा पैसा दिया? इस गधे ने दिया ना। तो हमें तो रिटर्न से मतलब है ना भाई। अब पेनी स्टॉक से पैसा कमाओ या लार्ज कैप से पैसा कमाओ या मिड कैप से पैसा कमाओ या कहीं से पैसा कमाओ, पैसा बन रहा है ना, तो हमें उसमें फोकस करना चाहिए। और साथ में पैसा कमाने के साथ साथ एक चीज़ को पक्का फोकस करना, वो होता है रिस्क प्रोफाइल को, ठीक है। अगर ये चीज़ भूल गए ना तो शायद स्टॉक मार्केट्स में लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं कमा पाओगे। रिस्क प्रोफाइल मतलब शुरू में जितना पैसा इन्वेस्ट कर रहे थे एक स्टॉक में, उसको लगातार डिसिप्लिन के साथ फॉलो करते जाओ। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, प्रोसेस को फॉलो करना बहुत टफ है। मैं खुद ना किसी एक स्ट्रैटेजी को कभी ना कभी कभी फॉलो करता हूँ, लगातार कभी कभी फॉलो नहीं कर पाता, क्योंकि किसी चीज़ को फॉलो लगातार एक प्रोसेस को फॉलो करते रहना बहुत पकाओ काम है। पकाओ समझते हो, पकाओ एकदम पकाओ काम है। और आपको पता है स्टॉक मार्केट में रोजाना जो स्टॉक्स होते हैं रोज़ बीस परसेंट का सर्किट लगाते रहते हैं रोजाना। तो हमारी नज़र समझ रहे हो, हमारा जो ह्यूमन साइकोलॉजी बोल सकते हो, ह्यूमन माइंड है, वो चाहता है कि भैया हर एक दिन में किक चाहिए, हर एक मिनट में किक चाहिए, और उसी वजह से स्टॉक्स में हमें पैसा नहीं बन पाता है। तो मैं ये बोलूँगा भाई, आप स्टॉक्स में पैसा तो कमाओ, लेकिन जो आपका रूल है ना रिस्क प्रोफाइल, उसको मत भूलना। जो दो परसेंट आप rule profile risk profile last एक मंथ से यूज़ कर रहे, दो महीने से यूज़ कर रहे थे, तीन महीने से यूज़ कर रहे थे, उसको बढ़ा के पाँच परसेंट दस परसेंट मत करना, दो परसेंट में रहने देना, ठीक है, जब तक आपको एक अच्छा खासा गेन नहीं हो जाता और एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस नहीं हो जाता, ठीक है। तो ये कुछ छोटा मोटा ज्ञान भी देना होता है, बीच बीच में वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट दे देता हूँ, क्या पता आपके काम आ जाए। तो स्टॉक का नाम आपने देख लिया है, आई वी सी करके है, ठीक है, N S C B S C दोनों में कामकाज होता है। आगे स्टॉक का चार्ट देख लो, लगातार हाई राइज का पैटर्न बना रहा है, ठीक है। और ये स्टॉक मैंने खुद छः रुपये के लेवल में बाई किया हुआ है, अभी सात रुपये तीस पे चल रहा है, एक अच्छा खासा गेन आ रहा है। और मेरा जो स्टॉक का टारगेट है सात रुपये पचास पैसे का पहला टारगेट है, फिर आठ रुपये के आसपास का टारगेट निकल के आता है। तो मैं तो Short Term Trading के लिए स्टॉक को बाई किया था, अब देखते हैं कि सात रुपये पचास पैसे के आसपास मैं प्रॉफिट बुकिंग करूँगा या नहीं करूँगा, ठीक है। तो आपके सामने चार्ट देख सकते हो, ये रहा, लगातार हाई राइज का पैटर्न ये बना रहा है। अगर बात करता हूँ बड़े टारगेट की कि बड़ा टारगेट कितना आ सकता है, कि फ्यूचर में स्टॉक अगर आप स्टॉक को एक से एक साल तक होल्ड कर सकते हो, अगर कर सकते हो, या फिर छः महीने तक भी होल्ड कर सकते हो, ठीक है। मैं शायद छः महीने तक होल्ड ना करूँ, क्योंकि मैं तो हमेशा ट्रेडिंग के पर्पज़ से स्टॉक को बाय करता हूँ, एक या दो, एक महीने मैक्स टू मैक्स, ठीक है। तो ये स्टॉक जो है ग्यारह रुपये साठ पैसे का जो हमारा फाइनल टारगेट निकल के आता है, मुझे लगता है ये स्टॉक ग्यारह रुपये तक जा सकता है। I know company के फंडामेंटल इतने अच्छे नहीं है, तब भी मैं ये बात बोल रहा हूँ, आप मुझे पागल बोल सकते हो। जब ये ग्यारह रुपये आ जाएगा उस दिन हम बात करेंगे, लेकिन ध्यान रखना ग्यारह रुपये आने से पहले आपको स्टॉप लॉस लगाना जो आपको बता रहा हूँ। ये पाँच रुपये का स्टॉप लॉस अपने दिमाग में लगा लो, अपने सिस्टम में लगा लो, तब आप ग्यारह रुपये के, के टारगेट का इंतजार करना, जिसको आने में छः से नौ महीना लग सकता है। और यहाँ पर अपना रिस्क प्रोफाइल को ध्यान रख लेना, जो दो परसेंट का रूल बताया है, जो भी आपकी कैपिटल है उसका दो परसेंट हिस्सा इन्वेस्ट करो। अगर एक लाख रुपए कैपिटल है तो मात्र दो हज़ार रुपये ज़्यादा इन्वेस्ट मत करना स्टॉक में। यही होता है, अगर आपके पास सौ करोड़ रुपये है तो भैया दो करोड़ रुपये आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो भैया जितना ज़्यादा आप चीनी डालोगे चाय में उतना ज़्यादा मिठास होने वाला है। तो समझ जाओ मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है। आगे लेके चलते हैं स्टॉक के आज के कामकाज में कैसा कामकाज हुआ है। तो more than fifteen lakh quantity trade की गई थी, फिफ्टीन लाख, उसमें से नौ लाख क्वांटिटी लोग घर लेके गए। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट सिक्सटी टू और सिक्सटी थ्री परसेंट के आसपास का डिलीवरी परसेंटेज निकल के आता है। प्राइस आपके सामने सात रुपये तीस पैसे ट्रेड कर रहा है, ठीक। तो मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करूँ क्या, या वीडियो को और खींचना है लंबा? आप नीचे कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, शेयर कर देना। बाकी फंडामेंटल कंपनी के मैंने आपको बता चुका हूँ, इतने अच्छे नहीं है, लेकिन हाँ लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिया है और साथ में कंपनी डेट फ्री है। मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत लोगों को विश्वास नहीं होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये फंड मैनेज करती है, जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। आप सीधा कंपनी का मैं आपको दिखाता हूँ। साथ में दोस्तों देखिए कंपनी आपको एट परसेंट के आसपास का डिविडेंड यील्ड दे रही है, ठीक है। एंड दोस्तों देखिए जो मैंने आपको बतलाया था, कंपनी डेट फ्री है और कंपनी अच्छे प्रॉफिट दे सकती है। तो दोस्तों इससे दो अच्छे पॉइंट मुझे नहीं लगता किसी कंपनी के हो सकते हैं। अगर ये दो पॉइंट आपको किसी स्टॉक में दिख जाए तो आप स्टॉक को आंखें बंद करके बाय कर सकते हो। अगर बात करते हैं इसके प्रॉफिट की, तो देख लो मार्च की कंपनी की जो अर्निंग्स थी पंद्रह करोड़ के आसपास की सेल्स देखने को मिलती है। नेट प्रॉफिट आप देख सकते हो four point three five crore के आसपास का कंपनी ने प्रॉफिट दिया है। लास्ट क्वार्टर में प्रॉफिट बाईस लाख रुपए का था। तो कंपनी का जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट, लगातार आपको एक ग्रोथ नजर आ रही हो कि लगातार बढ़ रहा है, ठीक है। मैं इसकी कंपैरिजन करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन से बोल रहा हूँ। अगर कंपनी ने लास्ट क्वार्टर में अच्छा काम किया तो डेफिनेटली फ्यूचर में भी कंपनी अच्छा काम कर सकती है, ऐसा माना जाता है। तो डेफिनेटली आप अगले एक से तीन महीने के लिए स्टॉक को अपने नज़रों में रख सकती हो। शॉर्ट टर्म में आपको एक अच्छा खासा पैसा स्टॉक बना के दे सकता है। लास्ट वीडियो में बोला था, इस वीडियो में बोल रहा हूँ, प्लीज़ खुद की रिसर्च ऐड कर लेना। जब भी पाँच रुपये के आसपास ट्रेड करा तभी मैंने यही लाइन बोली थी, एक बार खुद की रिसर्च ऐड कर लेना। आपके you know hard and hard and earn money है और आप नहीं चाहते कि वो वेस्ट हो, इसलिए अपनी खुद की रिसर्च एक बार ऐड कर लेना, ठीक है भाई। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, good.